Hello friends and welcome back to Motor Redefined. मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त अरिंदम घोष और फ्रेंड्स आज हमारे साथ मौजूद है all new Hero Glamour 2022 edition. जी हाँ फ्रेंड्स, दिखने में बिल्कुल एक्सटेक की तरह लगती है लेकिन hero glamour xtech नहीं है, ये है hero glamour 2022 एडिशन। और आज इस video के दौरान मैं आप लोगों के साथ इस बाइक की एक Detailed Review शेयर करने की कोशिश करूंगा, क्योंकि देखने में एक्सटेक की तरह लगती है तो क्या सारे डिफरेंसेस आपको एक्सटेक और ये नॉर्मल hero glamour में देखने को मिल जाएगी वो बताने की कोशिश करूंगा। पेंट क्वालिटी कैसी है, बिल्ड क्वालिटी कैसी है, कितनी प्राइस में बाइक आपको मिल सकती है, कितना Mileage आप इस बाइक के साथ एक्सपेक्ट कर सकते हैं, इन सारी चीज़ों के बारे में आज इस video के दौरान मैं आप लोगों के साथ एक डिटेल डिस्कशन करने की पूरी कोशिश करूंगा। और साथ में ये भी बताने की कोशिश करूंगा कि अगर आप इस बाइक को इसके टॉप कॉम्पिटिटर के साथ अगर आप कंपेयर करते हैं तो क्या आपके लिए hero glamour 2022 एडिशन खरीदना सही होगा या नहीं। और फ्रेंड्स आगे बढ़ने से पहले very special thanks to Bhootnath Motors for providing me this bike and helping me out in this process. अगर आप वेस्ट बंगाल के कोलकाता में रहते हैं और हीरो की कोई भी बाइक या स्कूटर खरीदना चाहते हैं तो आप बिल्कुल भूतनाथ मोटर्स को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट डिटेल्स अभी आपको आपके स्क्रीन पर दिख रही होगी। और मेरा आप लोगों से रिक्वेस्ट है आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोग चैनल पर न्यू हैं और चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए इसी तरीके के नए नए और इंटरेस्टिंग कंटेंट लाते रहता हूँ। साथ ही अगर आप मुझसे कोई भी क्वेश्चन अगर पूछना चाहते हैं related to any two wheelers तो आप मुझसे बिल्कुल फेसबुक या इंस्टाग्राम पर भी पूछ सकते हैं। आईडी आपको भी आपकी स्क्रीन पर दिख रही होगी। मैं पूरी कोशिश करता हूँ आपकी जो भी क्वेरीज होती है मैं उनको आंसर कर सकूँ। तो चलिए फ्रेंड्स रिव्यू शुरू करते हैं।
Can I be your star tonight? You fill my soul with light the day we met. I don't wanna leave your side. Have me by your side when the sun sets. Let's leave for an eternity.
तो चलिए फ्रेंड्स वॉक अराउंड स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले hero glamour 2022 एडिशन में मिलने वाली कलर के बारे में बात कर लेते हैं। आपको यहाँ पर टोटल छह कलर मिल जाती है और इसको कैनवस एडिशन भी कहा जा रहा है। तो सबसे पहला ये जो कलर आप देख पा रहे हैं यह है कैनवस ब्लैक कलर। पांच और जो कलर आपको मिल जाती है वो है radiant red, techno blue, sunset gold, fairy red और डेयरिंग येलो। तो ये कलर अभी न्यू है, ये जो अभी glamour 2022 एडिशन में ये न्यू कलर आप लोगों को देखने को मिल रही है। तो कलर का एक बार मैं आप लोगों को 360 जो व्यू है वो देना चाहूँगा। देखिए बहुत ज़्यादा कुछ देखने लायक नहीं है, जो पुरानी जो ग्लैमर आती थी वही आपको बिल्कुल सेम चीज़ मिल रही है। यहाँ पर आप देख सकते हैं टैंक पूरी तरीके से ब्लैक में दिया गया है, आपको ग्लॉसी ब्लैक कलर में यहाँ पर दिया गया है। ग्लैमर का ये जो आप लोग देख पा रहे हैं थ्री में यहाँ पर दिया गया है। नीचे अगर आप देखते हैं तो आप देख सकते हैं इंजन में यहाँ पर ये सिल्वर कलर की यहाँ पर आपको इंजन दी गई है। हीरो यहाँ पर ये थ्री में लिखी गई है। देखने में भर में बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। सामने में अगर आप मडगार्ड देखते हैं तो मडगार्ड भी आपको ब्लैक कलर की मिल जाती है। अगर आप यहाँ पर ये अगर आप हेडलाइट देखते हैं तो ये भी आपको ब्लैक कलर की मिलती है। साथ ही अगर मैं यहाँ पर इसकी जो लेफ्ट साइड में आ जाऊँ तो आप बिल्कुल देख सकते हैं टैंक यहाँ पर ब्लैक कलर में ही है और ग्लैमर थ्री में वापस लिखी गई है। और ये जो साइड में पैनल्स है आप देख पा रहे हैं ये भी ब्लैक में है, यहाँ पर प्रोग्राम डिफाई लिखा गया है। स्टिकरिंग यहाँ पर है, I three S की स्टिकरिंग यहाँ पर आपको मिल जाती है। हीरो की यहाँ पर आपको स्टिकरिंग मिल जाती है और देख सकते हैं ब्लैक कलर में आपको ये स्टडी जो ग्रैब रेल है वो मिल जाती है। तो ये कलर के बारे में बात हो गई है फ्रेंड्स। अगर अब प्राइस के बारे में बात की जाए तो यहाँ पर मैं आप लोगों को बता देना चाहूँगा दो वेरिएंट आप लोगों को मिल जाती है। सबसे पहले अगर मैं ड्रम वेरिएंट की बात करूँ वेस्ट बंगाल कोलकाता के हिसाब से उसकी जो प्राइस बन सकती है वो है ninety five thousand and fifty seven rupees. और वहीं अगर मैं डिस्क एडिशन की बात करूँ तो उसकी वेस्ट बंगाल कोलकाता के हिसाब से जो ऑन रोड प्राइस बन सकती है वो है ninety nine thousand six hundred and eighteen rupees. अब मैं आप लोग को बता दूँ, नॉर्मल ग्लैमर और ये वाली जो 2022 एडिशन है, इस ग्लैमर में आपको अराउंड तेरह सौ से पंद्रह सौ रुपये ज़्यादा पे करना हो रहा है। और वहीं अगर मैं आपको बता दूँ, अगर आप ग्लैमर एक्सटेक वर्जन में चले जाते हैं तो वहाँ पर आप लोगों को इससे अराउंड तेरह सौ रुपया ज़्यादा पे करना हो रहा है, ठीक है। तो ये मैंने प्राइस के बारे में आप लोगों को बता दिया है कि पूरा इसकी जो पहली वाली एडिशन थी या फिर अगर एक्सटेक एडिशन में जाते हैं तो प्राइस की क्या क्या डिफरेंसेस आपको मिल सकती है, वो मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस कर लिया है। और चलिए अब इसकी जो टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस है उस पर थोड़ी सी नज़र डालते हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों को यहाँ पर एक की दिखाना चाहूँगा। देख सकते हैं काफ़ी खूबसूरत यहाँ पर की दी गई है। की में भी कोई चेंज नहीं है, पहले जैसे आया करती थी सेम की आ रही है। और जैसे आप इसको डाल के ये जैसे आप गाड़ी ऑन करते हैं, देख सकते हैं ये बिल्कुल एक्सटेक में आपको जैसे मिल जाती है, यहाँ पर भी सेम वही एच शेप की डीआरएल आपको देखने को मिल रही है। चेंज यहाँ पर कुछ भी नहीं है। सामने यहाँ पर आप देख सकते हैं हीरो की थ्री लोगो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर ये जो एच शेप की जो डीआरएल है देखने में तो खूबसूरत है ही। और जैसे ही आप यहाँ पर गाड़ी ऑन करते हैं, ये देखिए जैसे ही आप गाड़ी ऑन करते हैं यहाँ पर ये जो आप देख सकते हैं ये जो लो बीम है वो जल रही है। अगर आप चाहें तो इसकी जो हाई बीम है उसको भी ऑपरेट कर सकते हैं। और अगर आप गाड़ी को बंद करना चाह रहे हैं तो यहाँ से आपको बंद करनी होगी। तो ये इसकी फ्रंट व्यू की बात हो गई, बेसिकली इसकी जो हेडलाइट थी उसकी बात। और चलिए अब करते हैं इसके टायर की बात। यहाँ पर आप लोगों को टीवीएस की तरफ से 80 बाई हंड्रेड सेक्शन की टायर मिल जाती है। और जहाँ तक बात है यहाँ पर एलॉय व्हील की, तो 18 इंचेस की एलॉय व्हील मिल जाती है। और आप देख सकते हैं ये जो कट शेप की जो एलॉय व्हील दी गई है देखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत है। एसटेक में भी, एक्सटेक में भी आप लोग को सेम सेटअप देखने को मिल जाती है। और अगर एस पी वन से कंपेयर करते हैं तो सेटअप वहाँ पर भी आपको सिमिलर मिल जाती है। और जहाँ तक बात है यहाँ पर सेफ्टी सिस्टम की, तो मैं बता दूँ यहाँ पर आप लोगों को आईबीएस टेक्नोलॉजी कंपनी ने यहाँ पर यूज़ की हुई है, मतलब इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम। जब जैसे ही आप रियर ब्रेक अप्लाई करने की कोशिश कर रहे होते हैं टू सम एक्सटेंट यहाँ पर जो फ्रंट ब्रेक है वो भी अप्लाई होती है ताकि आपकी जो ब्रेकिंग एफिशिएंसी है उसको और बढ़ाया जा सके, मतलब ब्रेकिंग और अच्छी तरीके से हो सके यहाँ पर, इसीलिए आईबीएस टेक्नोलॉजी का यूज़ किया गया है। और जहाँ तक बात है फ्रंट में यहाँ पर ब्रेकिंग सिस्टम की, तो मैं बता दूँ यहाँ पर आप लोगों को टू फोर्टी एम की डिस्क मिल रही है। अगर आप ड्रम वर्जन ऑप्ट करते हैं तो वहाँ पर आप लोगों को हंड्रेड एंड थर्टी एमएम की ड्रम ब्रेक मिल जाती है। और साथ ही सबसे बेहतरीन यहाँ पर जो चीज़ यूज़ की गई है वो आप देख सकते हैं बाइब्रे के कैलिपर्स, मतलब बाइब्रे जानी जाती है अपनी बेहतरीन ब्रेकिंग एफिशिएंसी के लिए। तो उस हिसाब से मैं कहना चाहूँगा यहाँ पर जो ब्रेकिंग सिस्टम आपको दी जा रही है कंपनी की तरफ से काफ़ी ज़्यादा खास ही बन जाती है। और जहाँ तक बात है फ्रंट में सस्पेंशन सिस्टम की, तो मैं बता दूँ यहाँ पर आप लोगों को थर्टी एम एम की यहाँ पर टेलीस्कोपिक फोक मिल जाती है। मैं बता दूँ यहाँ पर ये जो ट्रैवल है ये पहले से आपको यहाँ पर अभी ज़्यादा मिल रही है, तो फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक फोक मिल जाती है। और एसपी से अगर कंपेयर करते हैं वन ट्वेंटी फाइव से, तो वहाँ पर भी सेटअप आपको सस्पेंशन और ब्रेकिंग में भी सेम देखने को मिल जाती है। और चलिए अब बात करते हैं hero glamour 2022 एडिशन की जो हार्ट है बाइक की, मतलब मैं इंजन की बात करने की कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पर आप लोगों को 124.7 सीसी single cylinder air cooled engine मिल जाता है। और जहाँ तक बात है पावर की, तो यहाँ पर आप लोगों को 10.7 बीएचपी की पावर मिलती है 7500 आरपीएम पे, और टॉर्क मिलती है 10.6 न्यूटन मीटर की।
सिक्स थाउज़ेंड आरपीएम पे। अब मैं बताना चाहूँगा एसपी से अगर कंपेयर करते हैं, पावर आप लोगों को सेम मिलती है। हाँ, वहाँ पर टॉर्क थोड़ी सी ज़्यादा है, टेन पॉइंट नाइन, मतलब आप कह सकते हैं पॉइंट थ्री न्यूटन मीटर की टॉर्क वहाँ पर ज़्यादा है, लेकिन चलाने वक्त आपको ये जो टॉर्क में जो कमी है ज़्यादा है वो आपको बहुत ज़्यादा फील नहीं होगी अगर आप दोनों बाइक को आप चलाते हैं। और जहाँ तक बात है कंप्रेशन रेशियो की, तो यहाँ पर आप लोगों को nine point nine is to one का यहाँ पर आप लोगों को कंप्रेशन रेशियो मिल जाता है। और चलिए अब इसकी जो रेयर सेटअप है उसके बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। यहाँ पर भी आप लोगों को टी वी एस के लाइलॉन टायर मिल रही है। जहाँ तक सेक्शन की बात है, हंड्रेड बाई एटी सेक्शन की यहाँ पर आप लोगों को टायर मिल रही है। और जहाँ तक बात है ये एलॉय व्हील की, तो यहाँ पर आप लोग को एटीन इंचेस का एलॉय व्हील मिल रही है। अगर एसपी से आप कंपेयर करते हैं तो यहाँ पर सेटअप आपको थोड़ी सी बेहतर मिलती है, क्योंकि एटी में आप लोगों को, क्योंकि एसपी में आप लोगों को एटी सेक्शन की टायर मिलता है, यहाँ पर आप लोगों को हंड्रेड मिल रही है, तो आप कह सकते हैं एसपी से यहाँ पर थोड़ी सी ये बेहतर बन जाती है। और रोड ग्रिप के मामले में भी ये बेहतर बनेगी, क्योंकि हंड्रेड सेक्शन की टायर है तो रोड की बेहतर बनेगी और आपकी सेफ्टी भी इसमें और बेहतर बनती है अगर आप इसको एसपी से कंपेयर करते हैं। और जहाँ तक बात है यहाँ पर पीछे ब्रेकिंग सिस्टम की, तो मैं बता दूँ यहाँ पर आप लोगों को हंड्रेड थर्टी एमएम की ड्रम ब्रेक मिल जाती है। अगर आप एसपी में जाते हैं सेम आपको वहाँ पर भी देखने को मिल जाता है। और ये आप देख रहे हैं ये जो एलॉय व्हील में ये जो कट्स देखने को मिल रही है बिल्कुल एक्सटेक से मतलब रिजेंबल करती है, बिल्कुल सेम ही वहाँ पर भी आपको देखने को मिल जाता है। और जहाँ तक बात है सस्पेंशन की, तो बता दूँ यहाँ पर आप लोगों को five step adjustable hydraulic shock absorber मिल रही है। देख रहे हैं आप राइट सेक्शन में भी आपको जो एब्जॉर्बर मिलती है शॉक एब्जॉर्बर, लेफ्ट के लिए भी आप लोगों को सेम यहाँ पर शॉक एब्जॉर्बर मिल जाती है। तो ये जो रेयर में जो सस्पेंशन सेटअप थी, मतलब पीछे की जो सेटअप है वो मैंने आप लोगों को पूरी तरीके से बता दिया है। और चलिए अब मैं आप लोगों को बता दूं कि यहाँ पर ये जो आप देख पा रहे हैं Exhaust सिस्टम, इसकी जो आवाज़ है ना काफ़ी बेहतरीन है। मैं आप लोगों को एक बार उसकी आवाज़ सुनाना चाहूँगा। ये मैं बाइक एक बार ऑन कर दूँ, इसकी जो आवाज़ है फ्रेंड, मतलब देखिए ग्लैमर और ग्लैमर एक्सटेक दोनों सेम इंजन मिलती है, तो वहाँ पर आप लोगों को बहुत ज़्यादा कुछ मतलब चेंजेस महसूस नहीं होगी। एसपी में भी आप लोगों को मतलब करीबन आप लोगों को जो यहाँ पर जो इंजन की जो ग्रंट है आप कह सकते हैं Exhaust जो नोट है सेम आपको देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर देख सकते हैं Exhaust ये जो गार्ड है यहाँ पर आप लोगों को ग्लॉसी ब्लैक भी मिल जाती है। और वहीं एक बार मैं दोबारा इसकी जो की है उसको ऑन करना चाहूँगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ग्लैमर जो एक्सटेक थी वहाँ पर भी आप लोगों को करीबन सेम ही ये जो टेल लैम्प पे देखने को मिल जाती थी, एलईडी टेल लैम्प यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल जाती है। एच शेप में ये भी है, तो काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत आपको देखने को मिल जाएगी। और जहाँ तक बात है टर्न सिग्नल्स की, ये यहाँ पर हैलोजन की मिल जाती है। अगर ये एलईडी की होती तो शायद बेहतर होती, लेकिन हाँ मतलब वन ट्वेंटी फाइव सीसी में आपको बहुत ज़्यादा इससे एक्सपेक्टेशन नहीं रखनी चाहिए। और चलिए अब इसकी जो लेफ्ट सेक्शन है उसके बारे में बात कर लेते हैं। और फ्रेंड जैसे आप इसके लेफ्ट सेक्शन में आते हैं, सबसे पहले आपको जो यहाँ पर नज़र पड़ती है आपकी वो है इसकी साड़ी गार्ड पे। क्वालिटी अगर बात की जाए तो आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा स्टडी क्वालिटी आपको मिल जाती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इंटीग्रेटेड फुटरेस्ट दिया गया है। अगर आपकी माताजी या आपकी बहन मतलब फैमिली अगर आपके पीछे बैठना चाह रही है एक वन साइडेड पैड डाल के, तो आप देख सकते हैं उसके लिए फुटरेस्ट दी गई है, जो कि मेरे ख्याल से क्योंकि कम्यूटर सेगमेंट की बाइक है उसके मद्देनज़र ये बिल्कुल सही चीज़ कंपनी की तरफ से प्रोवाइड की गई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं पिलियन के लिए यहाँ पर फुटरेस्ट दिया गया है। क्वालिटी इसकी भी काफ़ी ज़्यादा सही मुझे लग रही है। और जहाँ तक बात है यहाँ पर चेन की, तो मैं आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पर एक क्लोज चेन सिस्टम है, मतलब जैसे मैं हर video में कहता हूँ तीन सौ से चार सौ किलोमीटर की रेंज पे आपको अपनी जो चेन है उसको क्लीन और ल्यूब करना होता है, लेकिन हाँ यहाँ पर क्लोज चेन सिस्टम है तो आपको अब राहत बिल्कुल मिलेगा। और जहाँ तक बात है यहाँ पर ग्राउंड क्लियरेंस की, तो मैं बता दूँ यहाँ पर आप लोगों को वन एटी की ग्राउंड क्लियरेंस मिल रही है, मतलब बेहतरीन ग्राउंड क्लियरेंस है। मतलब इंडियन रोड्स को मद्देनजर वन एटी सीसी की जो ग्राउंड क्लियरेंस है बहुत खास है, क्योंकि अगर आप एसपी पे चले जाते हैं तो वहाँ पर आप लोगों को 160 की ग्राउंड क्लियरेंस मिलती है, अगर शाइन पे जाते हैं तो 162 की मिलती है। तो उसके हिसाब से अगर आप यहाँ पर देखते हैं तो वन एट्टी वन एट्टी एमएम की जो ग्राउंड क्लियरेंस है मेरे ख्याल से बहुत सही है। स्टैंड की अगर बात की जाए तो यहाँ पर आप लोगों को दो स्टैंड मिल जाती है, एक है सिंगल एक है डबल, और यहाँ पे साइड स्टैंड इंडिकेटर भी आप लोगों को मीटर कंसोल में दिख जाता है, जो मैं आप लोगों को आगे दिखाऊंगा। और फ्रेंड सेफ्टी में इस बाइक में और एक जो बेहतरीन चीज़ दी गई वो मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा। देखिए सबसे पहले ये देखिए मैंने अभी गाड़ी ऑन कर रखी है और जैसे ही मैं गाड़ी को अभी ऑन कर रहा हूँ देखिए, और मैं अभी गाड़ी को गियर पर डालता हूँ, ठीक है, आप लोग देख सकते हैं पीछे की जो टायर है वो देखिए रोटेट कर रही है, और जैसे ही मैं यहाँ पर ये साइड स्टैंड गिराता हूँ आप देख सकते हैं ये जो गाड़ी है वो बंद हो गई है। तो मैं ये कहने की कोशिश कर रहा हूँ फ्रेंड्स कि यहाँ पर आप लोगों को side stand engine cut off sensor दी गई है। काफ़ी वक्त ऐसा होता है कि आप गाड़ी पे आते हैं, साइड स्टैंड आपकी लगी हुई है, गियर पर डाले आप चल दिए, जैसे ही आप गाड़ी को लीन करते हैं ये जो साइड स्टैंड है वो नीचे लग जाती है और आपको आपकी जो सेफ्टी है उसमें इशू आ जाती है। तो इसको कम करने के लिए मेरे ख्याल से ये जो कंपनी ने side stand engine cut off sensor डाला है। चलिए थोड़ा सा ऊपर चलते हैं, बात करते हैं सीट के बारे में। जहाँ तक सीट हाइट की बात है तो यहाँ पर आप लोगों को सेवन नाइन्टी एट एमएम की सीट हाइट मिल जाती है। और जहाँ तक बात है कंपाउंड की तो बता दूँ काफ़ी कंफर्टेबल कंपाउंड है, ठीक है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट में नहीं कहूँगा, लेकिन हाँ इतना तो है कि आप कंफर्टेबली अगर आप थोड़ा सा लॉन्ग राइड्स भी करना चाह रहे हैं कहीं कहीं पर तो इस सीट के लिए आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। और जहाँ तक बात है स्पेस की तो मैं बता दूँ, चाहे वो राइडर हो चाहे वो पिलियन हो, यहाँ पर आप दोनों के लिए बहुत ज़्यादा यहाँ पर आप लोगों को स्पेस मिल जाती है। और पीछे मैंने जैसा पहले आप लोगों को बताया हुआ है, जो ग्रैब रेल है ब्लैक कलर की, ग्लॉसी ब्लैक कलर की ग्रैब रेल है, इसकी जो इसकी आप कह सकते हैं इसका जो क्वालिटी है ग्रैब रेल का वो भी काफ़ी ज़्यादा सही है। और अगर आप इसको कंपेयर करते हैं एसपी से तो वहाँ पर थोड़ी सी आपको नीची सीट हाइट मिलती है, सेवन नाइन्टी एमएम की सीट हाइट मिलती है, बट मेरे ख्याल से बहुत प्रॉब्लम आपको नहीं होने वाली है। अगर आपकी हाइट फाइव सिक्स से फाइव सेवन तक है तो यहाँ पर इस बाइक को चलाने में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। और जहाँ तक बात है टैंक की तो मैं बता दूँ, यहाँ पर आप लोगों को टेन लीटर्स की टैंक मिल रही है, वन ट्वेंटी फाइव सीसी की बाइक है, आप around fifty to fifty five kilometres per litre की जो Mileage है वो आप इस पर एक्सपेक्ट कर सकते हैं। देखिए ये Mileage भी सब्जेक्टिव है, अगर डिपेंड करता है कि आप कौन से रोड पर चला रहे हैं, कितना रेव कर रहे हैं, आपकी हाइट मतलब आपकी वेट कितनी है, आ, सामने विंड ब्लास्ट कितना है, इन सारी चीज़ों पे ये जो Mileage है वो डिपेंड करती है। तो उस हिसाब से आप, आप मान के चल सकते हैं अराउंड fifty to fifty five kilometres की जो पर लीटर की जो Mileage आप इसमें एक्सपेक्ट कर सकते हैं एटलीस्ट आफ्टर सेकंड और थर्ड सर्विस। और वहीं अगर आप एसपी पे चले जाते हैं तो वहाँ पर आप लोग को इलेवन लीटर्स की टैंक मिल जाती है, तो वहाँ पर थोड़ी सी एक एडवांटेज एसपी को मिलती है। और देखिए अभी यहाँ पर एक्सटेक और इसमें जो आ, दूसरी या फिर आप कह सकते हैं तीसरी जो चेंज यहाँ पर आप लोग को देखने को मिल जाएगी वो है एसपी में आप लोग जो एक्सटेक इसका जो वर्जन है वहाँ पर आप लोगों को चार्जिंग सॉकेट देखने को मिलता है, लेकिन यहाँ पर आप लोगों को कोई चार्जिंग सॉकेट देखने को नहीं मिलता है। तो ये एक चेंज एक्सटेक और इसमें आप कह सकते हैं, ठीक है। और मैं आप लोगों को बता दूँ टैंक की जो क्वालिटी है ना बहुत सही है, मतलब पेंट फिनिश की अगर बात की जाए यहाँ पर बहुत सही पेंट फिनिश दी गई है, मतलब ग्लॉसी ब्लैक है, कलर देखने में बहुत सारा खूबसूरत भी लग रही है। और देखिए यहाँ पर ये जो पैनल गैप्स वगैरह दी गई है यहाँ पर पूरा इवन है, ऐसा नहीं है कि इस साइड में जितना है इस साइड में कुछ और है, आप देख सकते हैं पूरा इवन यहाँ पर ये पैनल गैप्स दी गई है। तो मतलब क्वालिटी वाइज यहाँ पर आपको कोई समझौता नहीं दिखेगा। और जहाँ तक ये साइड में ये सारी जो पैनल्स हैं अगर इसके बारे में बात की जाए, ये जो पैनल है ये भी काफ़ी मतलब स्ट्रॉन्ग पैनल दिया गया है। देखिए वन ट्वेंटी सीसी की बाइक है, कम्यूटर सेगमेंट की बाइक है, तो स्ट्रॉन्ग तो बनना बनता था तो यहाँ पर कंपनी ने उसमें कोई किसी तरीके की कमी नहीं की है यहाँ पर पेंट और फिनिश क्वालिटी में, ठीक है, मटेरियल क्वालिटी में। और फ्रेंड्स अब इसकी जो हैंडल बार है थोड़ा सा उसके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए हैंडल में भी कोई चेंज नहीं है, जैसे एक्सटेक है जैसे ग्लैमर है सेम वैसी हैंडल बार आपको यहाँ पर दी जा रही है। पास लाइट के लिए यहाँ पर आपको स्विच दिया जाता है, मैं एक बार इसको ऑन करना चाहूँगा और इसका आप देख सकते हैं ये आप लोगों को लो बीम और हाई बीम के लिए स्विच यहाँ पर दी गई है। टर्न इंडिकेटर्स के लिए स्विच आपको यहाँ पर मिल जाता है, उसके नीचे आपको मिलता है हॉर्न का switch. Horn friends pretty decent, मतलब बहुत ज़्यादा लाउड हॉर्न नहीं मैं कहूँगा। और राइट हैंडल बार पे जैसे आप आते हैं I three S on off करने का आपको यहाँ पर स्विच मिल जाता है, उसके बाद ये इंजन ऑन करने का स्विच मिल जाता है। मैंने आप लोग को ऑलरेडी इंजन की जो एग्जॉस्ट नोट है वो मैंने आप लोग को सुना दिया है। और चलिए अब चलते हैं इसकी चेंज पर, ठीक है, मतलब पुराने ग्लैमर और नई ये जो ग्लैमर है इसमें चेंज सबसे बड़ी आपको यही दिखेगी कि यहाँ पर आप लोगों को जो हेडलाइट था एक्सटेक की मिल रही है, लेकिन हाँ यहाँ पर जो मीटर कंसोल थी पुरानी और ये नई ग्लैमर में आप लोगों को सेम मीटर कंसोल देखने को मिल जाती है। देखिए एक बार मैं इसको ऑफ करके ऑन करना चाहूँगा, आपको करीबन सेम ही यहाँ पर दिखेगा। देखिए पूरा एक स्वाइप लेती है, यहाँ पर ये मेल फंक्शन का लाइट दिखता है, ये न्यूट्रल इंडिकेटर आपको यहाँ पर दिख जाता है, टैक यहाँ पर आप लोग को स्पीडोमीटर दिखती है और हाँ यहाँ पर आप लोग को सेमी डिजिटल मीटर कंसोल देखने को मिल जाता है। अगर आप इसके राइट पे देखते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको ये ओडो दिख रही है, यहाँ पर आप लोग को एवरेज किलोमीटर पर लीटर की यहाँ पर आप लोगों को ये साइन यहाँ पर दिख रहा है, यहाँ पर आप लोगों को फ्यूल गेज का इंडिकेटर दिख रहा है और मोड और सेट का दो बटन आपको दिया गया। अगर आप मोड का प्रेस करते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ट्रिप भी दिखाया जा रहा है, ठीक है। तो ये सेमी डिजिटल मीटर कंसोल आप कह सकते हैं कि काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, लेकिन हाँ एसपी से अगर आप कंपेयर करते हैं तो वहाँ पर आप लोगों को पूरी तरीके से डिजिटल मिलती है और वहाँ पर आप लोगों को जो सबसे खास मिलती है वो है गियर इंडिकेटर जो आपको एक्सटेक में मिल जाती है। एक्सटेक में तो ब्लूटूथ भी दी गई है जो यहाँ पर नहीं है। तो ये आप कह सकते हैं कि एसपी से इस महीने में ये थोड़ी सी पीछे बिल्कुल रह जाती है। और जहाँ तक बात है फ्रेंड्स यहाँ पर ये मिरर की तो मैं बता दूँ, मतलब एक्सटेक में या फिर ग्लैमर में अगर आप इसको कंपेयर करते हैं तो सेम ही मिरर आप लोगों को यहाँ पर दी जाती है। फील्ड का जो मतलब फील्ड व्यू जो है मेरे ख्याल से क्योंकि थोड़ी बड़ी यहाँ पर आपको ग्लास मिलती है तो मतलब जो व्यू आपको मिलेगी वो भी आपको काफ़ी बेहतर व्यू मिलेगी। और मैं आप लोगों को बता दूँ अब इसकी जो कर्व वेट है ये 122 किलो मिल जाती है आपको ड्रम में, और अगर आप डिस्क में आते हैं तो वहाँ पर आप लोग को 123 किलो की आपको कर्व वेट मिल जाती है। वहीं अगर आप एसपी पे चले जाते हैं तो एक सौ सोलह, एक सौ सत्रह किलो की आपको कर्व वेट मिलती है। तो मेरे ख्याल से फ्रेंड्स मैंने दोनों बाइक को चलाई हुई है, जो ये जो वेट की जो डिफरेंस है इसमें बहुत आपको चलाते वक्त फील नहीं होगी अगर अगर आप इसको कंपेयर करते हैं एस पी वन ट्वेंटी फाइव से। तो ये फ्रेंड्स मैंने आप लोगों को इस बाइक की जो पूरी वॉक अराउंड थी वो दी है। और मैं आप लोगों को इस बाइक में दो खास चीज़ बताना चाहूँगा जो अभी इसमें टेक्नोलॉजी हीरो अपनी हर बाइक में इंप्लीमेंट कर रही है, वो है सबसे पहली जो यहाँ पर आप देख सकते हैं यह है आई थ्री एस टेक्नोलॉजी, ठीक है। आई थ्री एस में ये होता है फ्रेंड्स, जैसे ही मतलब आप ट्रैफिक पे मान लीजिए आप खड़े हैं, ठीक है, पाँच से दस सेकंड तक आपकी बाइक आइडल पे है तो बाइक आपकी बंद हो जाती है अपने आप। और जैसे ही आप यहाँ पर ये लेफ्ट वाली ये जो क्लच है आप दबाते हैं तो आपकी जो गाड़ी है वो दोबारा ऑन हो जाती है, ठीक है। और एक इसमें जो सबसे खास चीज़ मुझे लगती है वो है कंपनी की तरफ से जो डाली गई वो एक्सेंस टेक्नोलॉजी, मतलब उसमें अराउंड फोर्टीन सेंसर्स की यूज़ की गई है। सबसे पहला आपको जो सेंसर दिखता है वो है ये प्रोग्राम फ्यूल इंजेक्शन का, उसमें एक सेंसर डाली गई है ताकि जितना फ्यूल की ज़रूरत है उतनी ही फ्यूल फ्यूल गाड़ी कंज्यूम करेगी। इसी तरीके से और बैंकिंग सेंसर है, ठीक है, इस तरीके के और सेंसर्स यहाँ पर यूज़ की गई ताकि आपकी जो राइडिंग जो क्वालिटी है उसको और एनहांस किया जा सके। और साथ ही यहाँ पर जो और एक टेक्नोलॉजी कंपनी यूज़ करती है वो है ऑटोसेल टेक्नोलॉजी। अब ऑटोसेल टेक्नोलॉजी में फ्रेंड्स ये होता है मान के चलिए आप ट्रैफिक पे हैं, आपको बार बार क्लच गियर थ्रॉटल यूज़ करने की ज़रूरत हो रही है, तो आपको मतलब आपको कुछ यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। मान लीजिए आपकी गियर, आपकी जो गाड़ी है थर्ड गियर पे है, आप बिल्कुल गाड़ी को छोड़ दीजिए, थर्ड गियर के हिसाब से गाड़ी थोड़ी थोड़ी थ्रॉटल लेती रहेगी और गाड़ी आगे बढ़ती रहेगी। तो यहाँ पर भी फ्रेंड्स मतलब कंपनी ने आई थ्री एस और ये जो ऑटो सेल टेक्नोलॉजी है ये डाल के भी कंपनी ने काफ़ी जो, जो फ्यूल एफिशिएंसी को बढ़ाने की कोशिश की है, क्योंकि इंडिया में आप लोग सब जानते हैं कि जो प्राइस है फ्यूल की दिन ब दिन बहुत ज़्यादा हाइक हो रही है। फ्रेंड्स आशा करता हूँ ये जो वॉक अराउंड आपको पसंद आई होगी। और चलिए अब देख लेते हैं क्या आपको hero glamour 2022 एडिशन खरीदनी चाहिए या नहीं। फ्रेंड्स आई होप आप लोगों को जो वॉक अराउंड रिव्यू था पसंद आया होगा। और चलिए अब करते हैं मुद्दे की बात, क्या आपको hero glamour 2022 एडिशन खरीदना चाहिए यानी उससे पहले थोड़ी सी कंपैरिजन कर लेते हैं टॉप कॉम्पिटिटर के साथ जो कि मार्केट में अभी अवेलेबल है। देखिए अभी ये ग्लैमर की इंजन कैरी कर रही है, एक्सटेक का लुक कैरी कर रही है, तो उस हिसाब से अगर मैं टॉप कॉम्पिटिटर अगर मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा तो वो बन सकती है डायरेक्ट होंडा की तरफ से ऑफर की जाने वाली एस पी वन ट्वेंटी फाइव। अब देखिए ये जो कंपैरिजन करेंगे दो पॉइंट पे करेंगे, एक होगा प्राइस एक होगा स्पेक। प्राइस की अगर बात की जाए तो यहाँ पर आप अराउंड बारह सौ से पंद्रह सौ रुपया आप यहाँ पर ज़्यादा पे कर रहे हैं when compare to S P one twenty five. अब ये सब ज़्यादा पे कर रहे हैं, क्या ये वर्थ है या नहीं? चलिए अब फीचर्स वाइज कंपैरिजन करते हैं। सबसे पहले थोड़ी सी टेक्निकल स्पेसिफिकेशन कंपैरिजन कर लेते हैं। दोनों बाइकों में आपको करीबन सेम इंजन देखने को मिल जाती है, पावर दोनों बाइकों में आप लोगों को सेम देखने को मिल जाएगी। हाँ टॉर्क आपको थोड़ी सी इस पे 125 में ज़्यादा मिलती है, लेकिन हाँ वो बहुत ज़्यादा आपको फर्क महसूस नहीं होगा चलाते वक्त। वहीं अगर मैं ब्रेकिंग सिस्टम की बात करूँ, दोनों बाइकों में आपको करीबन सेम ब्रेकिंग सिस्टम देखने को मिल जाती है, सस्पेंशन आपको दोनों बाइकों में सेम देखने को मिल जाती है। लेकिन फीचर वाइज अगर बात की जाए तो एस पी वन ट्वेंटी फाइव थोड़ी सी आगे निकल जाती है, क्योंकि उसके क्योंकि एस पी वन ट्वेंटी फाइव के पास full fully digital meter console है। वहाँ पर आप लोगों को जो गियर इंडिकेटर है वो मिल जाती है, जो आप लोगों को यहाँ पर नहीं मिलती है। लेकिन मैं कहना चाहूँगा यहाँ पर आप लोगों को एक चीज़ जो अच्छी मिलती है वो है इसकी सेफ्टी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को जो टायर मिल रही है वो 100 बाई एटी सेक्शन की है, और वहीं अगर आप एस पी वन ट्वेंटी फाइव पे चले आते हैं तो वहाँ पर आप लोगों को 80 बाई हंड्रेड सेक्शन की टायर मिलती है। तो यहाँ पर 100 सेक्शन की मिल रही है टायर, इसका मतलब ये बनता है मतलब जो रोड ग्रिप बनेगी वो इस बाइक में थोड़ी सी और बेहतर बनेगी, जो आप लोगों को सेफ्टी के हिसाब से आपकी जो सेफ्टी है उसको थोड़ा और एनहांस करती है। तो मैं कहना चाहूँगा फ्रेंड्स, अगर आप लोगों के लिए फीचर ज़्यादा मायने रखती है तो आप बिल्कुल एस पी वन ट्वेंटी फाइव के साथ जा सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपकी सेफ्टी थोड़ी सी और एनहांस हो और बारह सौ से पंद्रह सौ रुपये आपके लिए बहुत ज़्यादा मायने नहीं रखती है और डिजिटल मीटर कंसोल या फिर जो गियर इंडिकेटर्स है वो सब चीज़ें आप लोगों के लिए मायने नहीं रखती है, तो मेरे ख्याल से hero glamour 2022 एडिशन आप लोगों के लिए एक बेहतर चॉइस बन सकती है। आशा करता हूँ फ्रेंड्स वीडियो आपको पसंद आई होगी। आपको पता है पसंद आया तो क्या करना है, प्लीज भाई को मोटिवेट करने के लिए वीडियो में एक लाइक कर दीजिएगा, हो सके तो फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, और अगर आप चैनल पर नहीं हुए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन दबाना बिल्कुल मत भूलेगा। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Till then ride safe and जय हिंद।